नमस्कार साथियों, समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्नावली श्रृंखला के साथ मैं अमित आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 30 मई 2020 और आज के हमारे प्रश्न किन मुद्दों पर आधारित हैं। आइए सबसे पहले एक नज़र डालते हैं। बात करेंगे स्क्वाड्रन फ्लाइंग बुलेट्स में लड़ाकू विमान के बारे में पहले प्रश्न में। वहीं दूसरा प्रश्न आधारित होगा पुस्तक द इकाबोग की ऑनलाइन विमोचन पर। मुज्तबा हुसैन का अभी हाल ही में निधन हो गया है, इनके बारे में बात करेंगे तीसरे प्रश्न में। चौथा प्रश्न आधारित होगा हल्के वजन की मिश्र धातु को तैयार करने पर। पांचवें प्रश्न में हम बात करेंगे आम के किसानों को अपनी उपज ऑनलाइन बेचने के लिए जो समझौता किया गया है वो किसके किसके बीच किया गया है। कॉलिंग एप्लीकेशन चैट अप किसने लॉन्च किया है, इसके बारे में बात करेंगे छठे प्रश्न में। सातवां प्रश्न आधारित होगा ब्रीथेबल फैब्रिक से पीपीई किट के विकास पर। 1100 साल पुराना शिवलिंग कहाँ मिला है, इसके बारे में बात करने वाले हैं हम आठवें प्रश्न में। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण पर सात लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है, इस विषय पर हम बात करेंगे नवें प्रश्न में। और दसवां प्रश्न आधारित होगा ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के नए अध्यक्ष और महाप्रबंधक पर। तो हमारे पास पहला प्रश्न है, भारतीय वायुसेना के स्क्वाड्रन फ्लाइंग बुलेट्स में कौन सा लड़ाकू विमान शामिल हुआ है? हमारे पास ऑप्शन है Tejas M K one F O C विमान, Tejas M K two F O C विमान, एच ए एल तेजस या सुखोई थर्टी एम के वन। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है A, Tejas M K one F O C विमान। भारतीय वायुसेना के स्क्वाड्रन फ्लाइंग बुलेट्स में Tejas M K one F O C लड़ाकू विमान शामिल हुआ है। तेजस एम के वन एफ ओ सी एक एकल इंजन, हल्के वजन, बेहद चुस्त, सभी मौसम में बहुभूमिका निभाने वाला लड़ाकू विमान है। यह हवा से हवा में ईंधन भरने में भी सक्षम है। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में पुस्तक द इकाबोग का ऑनलाइन विमोचन किया गया, इसके लेखक कौन हैं? हमारे पास ऑप्शन है Eric Carle, J K Rowling, Jeff Kinney या रस्किन बॉन्ड। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है B, J K Rowling. The पुस्तक इकाबोग का ऑनलाइन विमोचन अभी हाल ही में किया गया, इसकी लेखिका जे के रॉलिंग हैं। यह ऑनलाइन संस्करण बच्चों के लिए फ्री में उपलब्ध है। द इकाबोग सत्य और सत्ता के दुरुपयोग की कहानी पर आधारित पुस्तक है। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में मुज्तबा हुसैन का निधन हुआ है, वे किस क्षेत्र से थे? हमारे पास ऑप्शन है लेखक, कवि, संगीतकार या खिलाड़ी। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है ए, लेखक। मुज्तबा हुसैन का अभी हाल ही में निधन हुआ है। वे उर्दू के प्रसिद्ध लेखक थे। उन्हें उर्दू के मार्क ट्वेन की उपाधि दी गई थी। उन्होंने अपने साहित्यिक जीवन की शुरुआत सियासत से की, जो हैदराबाद से प्रकाशित एक प्रमुख उर्दू दैनिक है।
उन्हें 2007 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। हमारे पास अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आईआईटी संस्थान द्वारा कारों में स्टील एल्युमिनियम को बदलने के लिए हल्के वजन की मिश्र धातु तैयार की गई है? हमारे पास ऑप्शन है IIT Kanpur, IIT Madras, IIT Roorkee या आईआईटी दिल्ली। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास द्वारा कारों में स्टील एल्युमिनियम को बदलने के लिए हल्के वजन की मिश्र धातु तैयार की गई है। संस्थान ने नॉर्थ टेक्सास की यूनिवर्सिटी और यूनाइटेड स्टेट्स आर्मी लैब के साथ साझेदारी की है। यह साझेदारी कार्बन फुटप्रिंट को कम करने और ईंधन दक्षता बढ़ाने के ऑटोमोबाइल उद्योग में स्टील और एल्युमिनियम को बदलने के लिए मैग्नीशियम मिश्र धातु विकसित करने के लिए की गई है। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में कर्नाटक राज्य आम विभाग और विपणन निगम ने किस ऑनलाइन आधारित वेबसाइट के साथ आम के किसानों को अपनी उपज ऑनलाइन बेचने के लिए समझौता किया है? हमारे पास ऑप्शन है अमेजन, जियो मार्ट, फ्लिपकार्ट या जोमैटो। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है सी, फ्लिपकार्ट। कर्नाटक राज्य आम विभाग और विपणन निगम ने फ्लिपकार्ट के साथ आम के किसानों को अपनी उपज ऑनलाइन बेचने के लिए समझौता किया है। यह साझेदारी किसानों को वास्तविक रूप से दुकानदारों तक आवश्यक बाजार पहुंच प्रदान करेगा। हमारे पास अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा calling application chat up launch की गई है? हमारे पास ऑप्शन है ट्विटर, फेसबुक, गूगल या व्हाट्सएप। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, फेसबुक के द्वारा। फेसबुक द्वारा calling application chat up launch की गई है। इस कॉलिंग एप्लीकेशन का उद्देश्य दोस्तों और परिवार के सदस्यों को एक साथ कॉल के समय जोड़ना है। इस ऐप में एक साथ एक समय पर आठ लोग ग्रुप कॉलिंग में जुड़ सकते हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा ब्रीथेबल फैब्रिक से एक पीपीई किट विकसित की गई है, जिसका नाम निम्नलिखित में से क्या है? हमारे पास ऑप्शन है जीवन रक्षक, लाइफलाइन, स्वास्थ्य रक्षक या नवरक्षक। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है डी, नवरक्षक। भारतीय नौसेना द्वारा ब्रीथेबल फैब्रिक से एक पीपीई किट विकसित की गई है, जिसका नाम नवरक्षक है। यह पीपीई किट कोविड 19 महामारी से लड़ाई में काम आने वाले स्वास्थ्य कर्मियों को बहुस्तरीय कवर पहनने वाले पीपीई की तुलना में आराम प्रदान करेगी। इस मटेरियल में जल वाष्प को निकलने देने और पानी को अंदर आने से रोकने की क्षमता है। यह पीपीई किट मुंबई में institute of naval medicine in innovation cell के naval medical specialist surgeon lieutenant commander Urban Ghosh द्वारा बनाई गई है।
हमारे पास अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को 1100 साल पुराना शिवलिंग मिला है? हमारे पास ऑप्शन है नेपाल, श्रीलंका, वियतनाम या इंडोनेशिया। तो यहाँ पर जिसका सही उत्तर है वो है सी, वियतनाम। वियतनाम में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को 1100 साल पुराना बलुआ पत्थर से बना एक विशाल शिवलिंग खुदाई में मिला है। यहाँ तेरहवीं शताब्दी तक बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म से संबंधित बेहद खूबसूरत कलाकृतियां पहले भी मिली हैं। माईसोन मंदिर परिसर की खुदाई के दौरान यह शिवलिंग एएसआई को मिला है। हमारे पास अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा वित्तीय परिणामों के बारे में विलंब से जानकारी देने के लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण पर सात लाख का जुर्माना लगाया गया है? हमारे पास ऑप्शन है नाबार्ड, सेबी, आरबीआई या एसबीआई। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, सेबी। सेबी द्वारा वित्तीय परिणामों के बारे में विलंब से जानकारी देने के लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण पर सात लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। सेबी द्वारा की गई जांच में पाया गया कि वित्तीय वर्ष 2015-16 से 18-19 के बीच चार दिन से लेकर अठहत्तर दिनों तक अपने अर्धवार्षिक वित्तीय परिणाम दाखिल करने में विलंब किया गया। हमारे पास अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी का नया अध्यक्ष और महाप्रबंधक बनाया गया है? हमारे पास ऑप्शन है S N Rajeshwari, A V Girija Kumar, A L Kumar, Rajendra Dixit. तो यहाँ पर जिसका सही उत्तर है वो है A S N Rajeshwari. Bankers bureau board द्वारा न्यू इंडिया इंश्योरेंस की महाप्रबंधक एस एन राजेश्वरी को ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी का नया अध्यक्ष व महाप्रबंधक बनाया गया है। वे ए वी गिरजा कुमार का स्थान लेंगी। तो ये थे आज के हमारे समसामयिक विषयों से संबंधित दस प्रश्न। मिलते हैं कल नए दस प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।